इस वेबिनार को देखने से पहले कुछ बातें जानना बहुत ज़रूरी है। पहली बात ये कि ये वेबिनार उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि अपनी jee प्रिपरेशन के syllabus completion की स्पीड बढ़ाना चाह रहे हैं, बिना क्वालिटी रिड्यूस करे, एक्चुअल एफिशिएंसी बढ़ाने वाले मेथड्स के थ्रू, ना कि किसी हैक्स के थ्रू। तो हैक और ट्रिक वाले लोग यहाँ से चले जाएँ। ये वेबिनार एक्चुअल मेथड्स के लिए, ये कोई मार्केटिंग या स्टोरी वीडियो नहीं है, ये एक एक्चुअल लर्निंग वाली वीडियो है जहाँ पे मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगा जो कि आप प्रैक्टिकली अप्लाई कर सकते हो, जो कि स्टूडेंट्स अप्लाई कर चुके हैं, उनके लिए वर्क करी हैं और दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स के लिए वर्क करी हैं। ये वीडियो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में जो सेशन हुआ था उसकी रिकॉर्डिंग की तरह क्रिएट की गई है। ये सेशन लाइव हुआ था जहाँ पे मैंने स्टूडेंट्स को ये सब बताया था जो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। साथ में एक Live QnA भी हुआ था, तो आपके जो क्वेश्चंस है वो भी मैं क्लियर करूंगा जब आप ग्रुप में आ जाओगे। इस पूरे वेबिनार को देखने के बाद आप ग्रुप में आओगे, मैं आपको एक टाइमिंग दूंगा और आपके सारे क्वेश्चंस क्लियर करूंगा। अब क्योंकि आप एक यूट्यूब यूजर हो तो चांसेस हैं कि आपको आदत होगी उन लोगों से कुछ ना कुछ सीखने की जो लोग क्वालिफाइड नहीं है। तो पहले मैं आपको ये इन्फॉर्म कर दूं कि आप किससे एक्चुअली ये सब सीखने जा रहे हो, ताकि आपको ये क्लियर हो कि आप किसी अनक्वालिफाइड या रैंडम लोगों से नहीं, जो कि यूट्यूब पे भारी मात्रा में मौजूद हैं, आप उससे सीख रहे हो जिसने अचीव किया है और थाउजेंड्स ऑफ jee एस्पिरेंट्स को हेल्प किया अचीव करने में। मेरा नाम parth chopra है, मैं एक एजुकेटर हूँ और एंटरप्रेन्योर हूँ। आपके लिए मैं एक एजुकेटर हूँ। मेरा काम स्टूडेंट्स को सिखाना है स्किल्स और एकेडमिक्स, जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। स्किल्स तब जब आप कॉलेज में हो या फिर आप जॉब कर रहे हो या आप बिजनेस कर रहे हो, आपका कोई स्टार्टअप है। लेकिन अभी आपके लिए क्या ज़रूरी है, अभी आप jee प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आपके लिए मैं एक एकेडमिक टीचर हूँ इस वक्त और मेंटर। तो आप देख सकते हो कि मैं मल्टी डायमेंशनल हूँ। मेरी रैंक jee advanced 2018 में 1953 आई थी and that was least of my achievements. मैं जो भी आपको सिखा रहा हूँ वो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से नहीं, जो कि मेरा as a jee aspirant experience था उससे नहीं, मैं आपको सिखा रहा हूँ उससे जो कि मैंने टेन थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स को पर्सनली पढ़ा के और गाइड करके जो एक्सपीरियंस लिया है हर तरह के स्टूडेंट को, उसके थ्रू मैं आपको कुछ बता रहा हूँ। जो कि जो मेरे साथ हुआ ज़रूर नहीं आपके साथ ट्रू हो, लेकिन जो tens of thousands of JEE aspirants के साथ हुआ है ज़रूर आपके लिए वो अप्लीकेबल होगा, उसमें से कुछ ना कुछ, because वो उस एक्सपीरियंस से आ रहा है। कुछ स्टूडेंट्स पूछते हैं मैं कौन सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, मैं तीनों सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, बेसिक से लेके advance, theory, problem solving, paper solving, everything. और मैं ये पिछले छः साल से कर रहा हूँ और मैं यूट्यूब पे और बाकी सोशल मीडिया से मिला के पाँच से छः लाख jee एस्पिरेंट्स की हेल्प कर चुका हूँ, उनको टच कर चुका हूँ किसी न किसी वे में। मेरा प्राइमरी काम यूट्यूब वीडियोज़ बनाना नहीं है, मेरा काम है आपको सिखाना। मैं सिखाता हूँ अपने मेंटरशिप प्रोग्राम के अंदर, मैं सिखाता हूँ अपने कोर्स फ्लोज के अंदर जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ के होते हैं, और कोई किसी कोर्स फ्लो के एक छोटे से पार्ट में भी आ सकता है, जैसे कि inorganic calculus, algebra and so on. तो ये सेशन आपको अगर यूजफुल लगता है, जो कि मैं गारंटी करता हूँ कि आपको लगेगा, अब क्योंकि ये मेरी नॉलेज का वन परसेंट से भी कम है जो कि मैं आपको डिलीवर कर सकता हूँ, इसलिए आप और नॉलेज गेन करने के लिए, और क्लैरिटी गेन करने के लिए, और हेल्प के लिए, और मेरा सपोर्ट लेने के लिए मेंटरशिप प्रोग्राम या कोर्स फ्लोज में आ सकते हो, because that is my main work, this is not my main work. But अभी के लिए फ़िलहाल वो सब छोड़ो, वेबिनार पे फोकस करो। जब आप ऑलमोस्ट 40 मिनट्स इस वेबिनार को दे रहे होगे फोकस तरह से, तो बीच में ऐसा होगा कि मे बी आपका मन करे कि आप बीच में उठ जाओ, बाकी का बाद में देख लोगे, प्रोक्रेस्टिनेट कर दोगे, जैसे आप बाकी सारी चीज़ें कर देते हो। और ये रीज़न है इस बात का कि क्यों आपका सिलेबस फास्ट कंप्लीट नहीं हो पाता, राइट। तो अगर आप इस वेबिनार में आए हो और मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ, 100% गारंटी दे रहा हूँ कि आपका सिलेबस कंप्लीट फास्ट होगा, आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ जस्ट इस वेबिनार को देखने के बाद, बिकॉज जो आपको चीज़ें सीखने को मिलेगी आप उनको ईजिली और ऑटोमेटिकली अप्लाई कर रहे होगे और नेचुरली रिजल्ट आएगा। जब ये वेबिनार हुआ ग्रुप में लाइव, तो फिर बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आकर, बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आकर मुझे बताया कि उनकी सिलेबस कंप्लीट करने की स्पीड जो है वो बढ़ चुकी है ऑलरेडी, और उनका अभी सेशन अटेंड करे हुए एक हफ्ता भी नहीं हुआ। आपको वेबिनार अटेंड करते करते ही फील हो जाएगा कि यस 100% मेरी स्पीड बढ़ेगी। लेकिन आपको मैं एक चैलेंज दे रहा हूँ, एक चैलेंज दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंज है, वो ये है कि आप इस वेबिनार से जंप ऑफ नहीं करोगे जब तक आप इसे कंप्लीट नहीं कर लेते। अगर आज आप अपने लिए कुछ सेट करना चाहते हो जिसके लिए आप प्राउड हो सको, वो ये है कि मैंने एक बहुत ही यूज़फुल वेबिनार देखा, कोई रैंडम वीडियो नहीं देखी, मैं यूट्यूब पे आया और मैंने एक बहुत ही यूज़फुल वेबिनार देखा जो कि मेरे हज़ारों घंटे बचा सकता है मेरी स्पीड बढ़ा के, और मैंने उसको पूरा देखा, एक बार में देखा। आप खुद से ये प्राउडली कह पाओगे। तो इस मौके को मत खोने देना, बीच में मत उठना। और आप क्यू एन ए के लिए ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, सब डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप कोर्स फ्लो चाहो ज्वाइन कर सकते हो, मेंटरशिप प्रोग्राम चाहो ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन सब कुछ आपको करना होगा जो भी आप करो, लेकिन इस वेबिनार के बाद। इस वेबिनार पे अगर आप अभी आ गए हो देन आपको हटना नहीं है, ठीक है, आपको बने रहना है और आपको वो चीज़ें सीखनी है जो कि नीडेड है। तो जाओ पेपर पेन लेके आओ, जो भी डिस्ट्रैक्शंस कर रहे हो वो कर दो, वॉशरूम होके आना है आ जाओ, खाना पीना कुछ है फटाफट खा लो स्नैक, लेकिन इधर बैठ जाओ अभी और इसको ऐसा चैलेंज दो कि मैं उठूंगा नहीं और मैं सब कुछ सीखूंगा, कॉन्सेंट्रेशन सीखूंगा, पेपर पेन पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं नोटवर्दी वो मैं नोट करूंगा और मैं सब चीज़ों को इंप्लीमेंट करूंगा, and let the transformation happen. All the best. तो jee main और jee advanced के लिए कैसे आप अपने सिलेबस को फास्टेस्ट फॉर्म में कंप्लीट कर सकते हो बिना क्वालिटी लूज़ करे, ये हम इस वेबिनार में देखने वाले हैं। तो वेबिनार से रिलेटेड कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, पेपर पेन लेके आपको बैठना है। ये वेबिनार 9 बजे स्टार्ट हो रहा है, अभी 10 पी एम से पहले ख़त्म हो जाएगा और हम क्यू एन ए भी करेंगे। जब क्यू एन ए हो रहा होगा तब ग्रुप ओपन रहेगा, अदरवाइज ग्रुप क्लोज होगा। मेरे वॉइस मैसेजेस ग्रुप में सेंड होंगे इसी तरह से, और आपको उनको दे-, देखना है, सुनना है, आई I mean mean, और आप जैसे ही सुन लो एक वॉइस मैसेज कम्प्लीटली, आपको रिएक्ट करना है, thumbs up, fire emoji, whatever emoji that you want to use, use that and let me know कि आपने उसको सुन लिया है। तो ये कॉन्टेंट्स हैं जो कि आज हमें इस वेबिनार में डिस्कस करने हैं। सबसे पहले एग्जाम रिक्वायरमेंट्स को समझना है, फिर एफिशिएंट मेथड्स और सोर्सेज के बारे में मैं आपको बताऊंगा, थ्योरी, प्रैक्टिस और रिवीजन के लिए। तीनों सब्जेक्ट कैसे बैलेंस करने हैं, थ्योरी, प्रैक्टिस, रिवीजन कैसे बैलेंस करना है, टाइम मैनेजमेंट और प्रोडक्टिविटी और प्रोडक्टिविटी के बारे में बात करूंगा। ये सारी चीज़ें नीडेड हैं सिलेबस को फास्टेस्ट फॉर्म में बिना क्वालिटी लूज कंप्लीट करने के लिए।
और जब आप बोलते हो कि Syllabus कंप्लीट करना है, एग्जैक्टली मुझे नहीं पता आप क्या मीन करते हो, बट मैं ये मीन करता हूँ कि आपने एग्ज़ाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन की हुई है, jee main हो चाहे jee advanced हो। अगर jee main में आपके 70% से ज़्यादा क्वेश्चंस सही नहीं हो रहे हैं तो फिर आप नहीं कह सकते कि आपको नेक्स्ट चैप्टर पे मूव करना चाहिए, वही चैप्टर पे काम करना बाकी रह गया है। और आप किसी चैप्टर को jee main के लेवल पर रेडी नहीं कह सकते, एग्ज़ाम रेडी नहीं कह सकते जब तक आपके एटलीस्ट 85% प्लस या 90% क्वेश्चन उसके सही हो रहे हैं, राइट। jee advanced के लिए हम मान सकते हैं कि जब तक 2/3 क्वेश्चन सही नहीं हो जाते तब तक नेक्स्ट चैप्टर मूव नहीं करेंगे, और जब तक 80% से ज़्यादा क्वेश्चन सही नहीं हो जाते तब तक हम उसको एग्ज़ाम रेडी नहीं बोलेंगे। तो दो डेफिनेशन है, नेक्स्ट चैप्टर तक मूव करने के लिए कोई चैप्टर मेरा इनफ तैयार हो गया उसको मैं तैयार बोलूँगा, और एक तैयारी का लेवल है एग्ज़ाम रेडी, वो अलग मेजर किया जाएगा। तो ये जो पैरामीटर्स हैं ये नोट कर लो और ये आपको हेल्प करेंगे ट्रैक करने में कि आपका Syllabus कंप्लीट हुआ है कि नहीं। एक्चुअली Syllabus कंप्लीट होने का सवाल ही नहीं उठता, एग्ज़ाम के लिए तैयार होने का सवाल ही नहीं उठता अगर आप Syllabus को एज इट इज़ फॉलो नहीं करते हो। jee main और jee advanced के Syllabus को अगर आप एज इट इज़ फॉलो नहीं करते हो तो Syllabus को समझना सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आपकी कोचिंग के और बुक्स के जो भी मटेरियल्स होते हैं, जो कंटेंट्स होते हैं, एक्चुअली अगर jee main के हिसाब से देखा जाए तो वो 1.5 गुना ज़्यादा हैं जितना jee main में आता है उससे, और अगर एडवांस के हिसाब से देखा जाए तो जस्ट वो डबल है, यानी कि उसके अंदर आधी चीज़ें सिंपली अननेसेसरी हैं जो कि एडवांस कभी नहीं पूछेगा, कभी नहीं पूछता, और ना उसने अपने Syllabus में बोला है कि वो पूछेगा, ठीक है ना, आपके पेपर में ऐसा कुछ आने वाला है, समझ रहे हो बात को। तो jee main के लिए आप कह सकते हो कि 1/3 जो आपके स्टडी मटेरियल्स हैं वो वेस्ट हैं। jee advanced के लिए half of those study materials doesn't matter, पता नहीं कौन सी कोचिंग है आपकी या कौन सी बुक आप कर रहे हो, doesn't matter, half of it is approximately useless, irrelevant, not for exam. और मैं आपको बताऊंगा कितना डैमेज करता है आपकी प्रिपरेशन को आउट ऑफ द Syllabus चीज़ें करना। सबसे पहले जब आप आउट ऑफ द Syllabus चीज़ें कर रहे होते हो तो क्या होता है, आपके दिमाग में गलत इंप्रेशन होता है कि बहुत ज़्यादा है करने को, ठीक है। नंबर 2 ये कि वो ज़्यादा इरेलीवेंट के चक्कर में आप जो रेलेवेंट चीज़ें हैं जो आने वाली एग्जाम है वो मिस कर दोगे। फिर तीसरा नुकसान ये होता है कि जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने के तरीके सोच रहे होते हो तो 10 तरीके आपने पढ़े हुए हैं चीज़ों को करने के, वो 10 चीज़ें आपके दिमाग में आती हैं, जबकि Syllabus में तो 3-4 ही हैं। तो जिसके दिमाग में हर वक्त 10 चीज़ें आएंगी, है ना, वो कैसे एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व कर पाएगा एज कंपेयर टू वो इंसान जिसके दिमाग में यही आ रहा है कि हाँ ये 3-4 तरीके हैं, इन्हीं में से एक है, सिंपल।
तो समझ पा रहे हो ना कहाँ फंस रहे हो? ज़्यादा करने के चक्कर में फंसोगे। More knowledge will weaken your problem solving skill, और आपको उतनी ही दिक्कत आएगी रिवीजन करने में भी, उतनी ही दिक्कत आएगी क्वेश्चंस के बारे में सोचने में, उतनी ही दिक्कत आपको पढ़ने में भी आएगी, टाइम आपका लगेगा और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस बीच में वो खो जाएंगी। तो आपको Syllabus को फॉलो करना होता है और पीवाईक्यूज़ को देखना होता है कि एग्जैक्टली ये जो Syllabus लिखा है इससे लोग क्या मीन करते हैं एग्जाम वाले और क्या पूछ रहे हैं वो उसकी जगह Syllabus के नाम पर क्या पूछ रहे हैं वो, है ना। और आप देखोगे कि they stick to their syllabus, they stick. बहुत सारे टीचर्स आपको बोलते हैं कि they don't stick but they stick. वो टीचर उस Syllabus को गलत तरह से इंटरप्रेट करते हैं, इसलिए वो ऐसा कहते हैं, ठीक है। तो आपको इस बात को समझना है। अब मैं आपको एग्जाम्पल समझाता हूँ। ये jee main का Syllabus है इंटीग्रल कैलकुलस का। इंटीग्रल कैलकुलस को one of the most toughest chapter समझा जाता है और यहाँ पे आप देखोगे कि कितनी सिंपल चीज़ है कि क्या-क्या पूछा जा रहा है। ये लिखा हुआ है यहाँ पे कि बेसिक चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, एक्सपोनेंशियल, लॉगरिथमिक, ट्रिग्नोमेट्रिक, एल्जेब्रिक, ठीक है। और फिर उसके बाद तीन ही मेथड से क्वेश्चन सॉल्व होगा, सब्स्टिट्यूशन, बाय पार्ट्स और पार्शियल फ्रैक्शन, कोई और चौथा मेथड नहीं है, ठीक है। इसके अंदर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज का यूज़ होगा, ये तो बेसिक चीज़, ऑब्वियस चीज़ है, ऐसा होता ही है। और इसके अंदर ये दस फॉर्म्स हैं इंटीग्रेशन के जो कि आएंगे, और यही दस फॉर्म हैं जो कि आएंगे, यही आते हैं और यही आते रहेंगे। ये jee main का Syllabus है। ये jee main का कोनिक सेक्शंस का और सर्कल का Syllabus है। यहाँ पे सर्कल के अलग-अलग फॉर्म्स ऑफ इक्वेशन बता रखे हैं और फिर ये बताया कि कोनिक सेक्शन में क्या आएगा। ये तीन कोनिक सेक्शन है, स्टैंडर्ड फॉर्म्स में ये आने वाले हैं और इनके टेंजेंट्स के ऊपर क्वेश्चंस आएंगे, ये बताया हुआ है। ये भी नहीं बोला कि वो दस तरह की जो चीज़ें हैं वो आएंगी, और आती भी नहीं है जिनमें आप ये T one, T two, T three रटते रहते हो, वो सब क्वेश्चंस अलग-अलग होते हैं। ऐसा नहीं होता कि उसमें क्वेश्चंस की जगह कोई वेरिएबल पुट कर दे और उसके स्टैंडर्ड रिजल्ट बना दे और बीस तरह के रिजल्ट आप याद करते रह जाओ सोचते हुए कि वो पैराबोला कितना बड़ा है। पैराबोला बड़ा नहीं है, लिमिटेड है। और ऐसी तीनों एलिप्स, हाइपरबोला सब लिमिटेड हैं। वही कॉन्सेप्ट्स हैं बेसिक जिनसे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। कॉन्सेप्ट सीखना होता है बेसिक वाला और क्वेश्चंस कैसे बनाए जाएं ये सीखना होता है, ना कि आपको बहुत सारे स्टैंडर्ड रिजल्ट रट करके पूरी किताब को रटना होता है जिसमें फैला फैला के लिखा है। आपको इस बात को समझना है कि ऐसा क्यों है। देखो, अगर मान लेते हैं Syllabus के अकॉर्डिंग चलें तो फिर आपकी जो कोचिंग्स हैं वो आपके दो साल, तीन साल, चार साल नहीं लेंगी, मे बी छः महीने में या एक साल में Syllabus कंप्लीट हो जाएगा अगर सब लोग टू द पॉइंट चलें तो, ठीक है। लेकिन ऐसे में आपको फीस भी तो देनी पड़ेगी फिर हाफ। अगर आपकी किताबें मोटी नहीं होंगी तो एक जो बेचारा इनोसेंट jee एस्पिरेंट होता है वो उसे कैसे खरीदेगा, कैसे फंसेगा वो, है ना। ये सब फंसाने के तरीके हैं। फिर उसके बाद कोचिंग्स जब तक आपके माइंड में, मासेस के माइंड में ये नहीं डालती कि It is very very tough, ठीक है, तब तक कैसे ऐसा होगा कि उनकी कंटिन्यूसली रैंक्स निकलती जाएंगी। इनफैक्ट वो तो अपनी कोचिंग के, अपनी खुद के जो लोअर बैचेज हैं उनको नहीं छोड़ते, उनके दिमाग में भी ये इंप्रेशंस रखते हैं। खाली जो टॉप बैचेज होते हैं उनके दिमाग में ये इंप्रेशन रहता है कि okay yes it is possible, it is easy, it is obvious. लेकिन जो बाकी लोग हैं उनके दिमाग में इंप्रेशन रखा जाता है it is very difficult, it is a lot and so on. ऐसे नहीं कि वो टॉप, जो टॉप बैचेज वाले हैं वो ज़्यादा कैपेबल हैं इस वजह से ऐसा है, नहीं, उनको शुरू से ये बताया गया है, इस वजह से वो कैपेबल है। अब ये तो था इंटीग्रेशन का जो मैंने आपको इससे पहले भेजा था jee main का Syllabus, लेकिन अगर आप jee advanced का Syllabus देखोगे तो वो भी इक्वली ही सिंप्लीफाइड है। उसमें तो ये क्वेश्चंस भी नहीं बोली जो यहाँ पे 10 चीज़ें लिखी हुई हैं सिंपल इंटीग्रल, वो भी नहीं बोले वहाँ पे, वो भी नहीं आएगा, जस्ट वो 3 मेथड्स दे रखे हैं वही आएंगे। समझ रहे हो बात को? तो आपको कैसे करना है इसको, आपको इसको ऐसे करना है, कैसे Syllabus का यूज़ करना है। पहली बात तो Syllabus को समझें। एक तो Syllabus से आप क्या इंटरप्रेट कर रहे हो उस पर भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो पी वाई क्यूज़ को देखें, 2013 से लेकर लेटेस्ट पी वाई क्यूज़ देखें, jee main के भी और jee advanced के भी। वहाँ से पता चलेगा कि jee main क्या पूछता है, jee advanced क्या पूछता है पर टॉपिक। और जब आपको वहाँ से पता चलेगा उसके बाद ये आप देखते रहो पैरेलल में, जब आप चैप्टर को पहली बार पढ़ रहे हो, और उससे आपको अंदाज़ा लगता जाएगा कि मेरे को क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या-क्या चीज़ें नहीं पढ़नी है। और फिर उसके बाद आप जब क्वेश्चंस कर रहे होगे तो कोशिश करो कि ऐसे क्वेश्चन करो जो कि पी वाई क्यूज़ के लेवल से और टाइप से मैच करते हैं। जो jee main टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वैसे क्वेश्चंस ज़्यादा करके जाता है वो, अगर as compare to other student अगर वो 1/3 क्वेश्चंस भी कर लेता है ना तो भी वो एडवांटेज में है। क्यों? क्योंकि उसने एग्जाम में जैसे क्वेश्चन आने वाले हैं वैसे किए हैं। सेम jee advanced के लिए भी ट्रू है। अगर एडवांस में जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो आप प्रैक्टिस कर लो, then you are at an advantage even if you do 1/3 of the questions. समझ रहे हो बात को? क्योंकि अगर आप फंस जाओगे, बहुत सारे अलग अलग तरह के क्वेश्चंस हैं बुक्स में, इसमें उसमें, जो कि एग्जाम के पैटर्न को बिलोंग नहीं करते, उसमें अगर आप फंस जाओगे then there is no coming back. ध्यान रखना, एक बार आप फंस गए तो फंस गए, क्योंकि आप उसी में ही खोते रह जाओगे, अनशंट शीटें कंप्लीट करते रह जाओगे, बुक्स कंप्लीट करते रह जाओगे। एक्चुअली ये अप्रोच ही गलत है बुक्स कंप्लीट और शीट कंप्लीट करने वाली। एग्जैक्टली मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Syllabus कंप्लीट करोगे बिना ये बुक्स और ये शीट्स और ये सब कंप्लीट करे, जो कि एब्सोल्युटली कंप्लीट करना यूजलेस है। Syllabus completion की एक्चुअल प्रोसेस क्या है? क्या हम थ्योरी पढ़ लें तो Syllabus कंप्लीट हो जाएगा या प्रैक्टिस कर लें तो कंप्लीट हो जाएगा? नहीं, जब मैं बोलता हूँ कंप्लीट, इसका मतलब ये कि मैं अगर आपको अभी क्वेश्चन दूंगा ना 20 क्वेश्चन पी वाई क्यूज़ के लेवल के, तो आप उनमें से ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। इसका मतलब होता है कंप्लीट करना। अब ये कैसे अकॉम्प्लिश होगा? क्या ये थ्योरी पढ़ने से बड़ी-बड़ी अकॉम्प्लिश हो जाएगा और थ्योरी पढ़ने के बाद क्वेश्चंस करने से और पूरी बुक कंप्लीट करने से अकॉम्प्लिश हो जाएगा? नहीं, एक्चुअली पूरी बुक की सारी थ्योरी पढ़ना ज़रूरी है भी नहीं। आपको क्या करना है, जैसे जैसे देखो, सबसे पहली बात तो जैसे आप एक चैप्टर का इंट्रो लेते हो, सबसे पहले जैसे आप उस चैप्टर को स्टार्ट करोगे, आपको क्या करना है, उसकी विजुअलाइजेशन की वीडियोस देखनी है या फिर उसकी प्रैक्टिकल वीडियोस देखनी है। देखो, physics, chemistry, math practical subjects हैं, किताबों से इनकी शुरुआत नहीं होती है, लैब से होती है। लेकिन लैब आपके घर पे नहीं है, लैब की वीडियोस आपके घर पे जो फ़ोन रखा है उसमें है, ठीक है, यानी कि यूट्यूब पर या फिर कहीं पे भी इंटरनेट से आप उनको देख सकते हो। एक्सपेरिमेंट्स को कंडक्ट होते हुए देखो, ऑप्टिक्स पढ़ने से पहले लाइट को समझो, लाइट के बारे में वीडियोस देखो, लाइट के एक्सपेरिमेंट्स देखो, एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ने से पहले इलेक्ट्रॉन के एक्सपेरिमेंट्स देखो। वो एक्सपेरिमेंट्स नहीं जो एनसीईआरटी में लिखे हैं, वो जो कि एक्चुअली आपकी अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाएँगे कि एक्चुअली इलेक्ट्रॉन क्या है, ठीक है। तो वहाँ से एक्चुअली आपको आइडिया लगना शुरू होगा, जो किताब से कभी नहीं लगेगा, लेक्चर से भी नहीं लगेगा, क्योंकि लेक्चर में भी कोई बोल रहा है, कोई विजुलाइज नहीं करवा पा रहा आपको। बहुत ही अच्छा टीचर चाहिए जो कि ऐसी चीज़ों को विजुलाइज करवा सके, लेकिन ऐसा बहुत रेयर होता है, मत मान के चलो कि ऐसा है आपके केस में, ठीक है। तो सबसे पहली शुरुआत तो यहाँ से होती है कि आप प्रैक्टिकल चीज़ें पढ़ने जा रहे हो, इस बात को समझो और प्रैक्टिकल चीज़ों से शुरुआत करो, विजुलाइजेशन से, एक्सपेरिमेंट से, और फिर उसके बाद आप रीडिंग शुरू करो। आप लोग ना लेक्चर हेल में फंसे हो। लेक्चर हेल क्या होता है, हर चीज़ के लिए आप लेक्चर ढूंढते हो, ये चीज़ इस लेक्चर में कवर हो जाए। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए भी लेक्चर्स ढूंढते हैं। यार प्रैक्टिकल चीज़ें करने के लिए तो लेक्चर मत ढूंढो। और इनफैक्ट आपको क्या लगता है कि अगर कोई भी इंफॉर्मेशनल वाइज डेंस लेक्चर होगा और उसमें थर्टी मिनट्स में कुछ ना कुछ बताया जा रहा है, बताया जा रहा है, बताया जा रहा है विदाउट डूइंग द क्वेश्चंस, तो आप उसको अपने मेमोरी में रख भी पाओगे? नहीं रख पाओगे ना, आपकी मेमोरी में वो रहेगा, और अगर रहेगा भी तो कॉन्सेप्ट बिल्ड नहीं हो पाएगा, आपको बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएँगी, और वो जो याद वाली चीज़ें हैं ना, वो अप्लाई नहीं होती हैं एग्जाम में। क्वेश्चंस के अंदर कॉन्सेप्ट्स अप्लाई होते हैं, और कॉन्सेप्ट्स बिल्ड इससे नहीं होते हैं कि आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन याद कर लो, बहुत सारे डेरिवेशन याद कर लो, आप एक बोर्ड स्टूडेंट बन जाओगे। समझ रहे हो? बोर्ड स्टूडेंट कैसा होता है, वो क्या करता है, थ्योरी पढ़ता है और वो उसकी क्या कहते हैं रिवीजन करता है, वो डेरिवेशन याद करता है और वो टेबलें याद करता है जो एनसीईआरटी में बनी होती हैं, और वो कोई क्वेश्चन नहीं कर पाता jee का। इस बात का एक रीज़न है कि क्यों वो नहीं कर पाता, क्योंकि उसके पढ़ने का अप्रोच ही गलत है, वो कॉन्सेप्ट पे ध्यान नहीं दे रहा है। अगर मान लेते हैं मुझे डॉपलर इफेक्ट जानना है, तो मुझे डॉपलर इफेक्ट जानना है, मुझे इस बात से कोई मतलब नहीं है कि उसकी जो डेरिवेशन है इक्वेशन की वो कैसे हुई और एंड सो ऑन, ठीक है, वो याद करना, उससे मेरे को मतलब नहीं है। पहले मैं कॉन्सेप्ट पे जाऊंगा, पहले मैं देखूंगा कि डॉपलर इफेक्ट क्या है, कहाँ अप्लाई होता है, उसका पूरा फील लूंगा। उसके बाद मैं एग्जैक्ट डेफिनेशन पे जाऊंगा, उसको बिल्कुल टू द पॉइंट रीड करूंगा कि व्हाट इज डॉपलर इफेक्ट.
और फिर उसकी इक्वेशंस पे जाऊंगा कि इक्वेशन क्या होती है डॉपलर इफेक्ट की, फिर मैं उसके एडिशनल पॉइंट्स पे ध्यान दूंगा, ठीक है। फिर उसके बाद मेरा कंसर्न मे भी ये हो कि मैं अगर क्यूरियस हूँ इस बारे में कि इसकी डेफिनेशन आया कहाँ से, ये कैसे इक्वेशन बनी, तो फिर मैं मे बी उसको जाऊँ, उस पर देखूँ, लेकिन मैं याद करने के इंटेंशन से नहीं देख रहा हूँ डेरिवेशन, अपनी ही क्यूरोसिटी को फुलफिल करने के इंटेंशन से देख रहा हूँ, जो कि सही इंटेंशन है। याद करना डेरिवेशन को बेकार इंटेंशन है। फिर इस तरह से आप कॉन्सेप्ट बाय कॉन्सेप्ट, जैसे कि एडवांस के सिलेबस में दिया हुआ है, jee main के सिलेबस में दिया हुआ है, कॉन्सेप्ट बाय कॉन्सेप्ट आप अप्रोच करते हो हर एक चीज़ को, और बुक को आप यूज़ करते हो एनसाइक्लोपीडिया की तरह, ना कि ये कि आप उस बुक को नॉवल की तरह पढ़ रहे हो, आपको उसको एनसाइक्लोपीडिया की तरह पढ़ना है। मैं डॉपलर इफेक्ट पढ़ना चाहता हूँ, इसलिए मैंने बुक खोली है, मैं डॉपलर इफेक्ट पढ़ूंगा और बुक बंद कर दूंगा। मैं डॉपलर इफेक्ट के क्वेश्चंस करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने बुक खोली है, मैं क्वेश्चन करूंगा और बुक बंद कर दूंगा। ये नहीं कि मैं सेंगेज पे सेंगेज लेके बैठा हुआ हूँ और उसको स्टैक करे जा रहा हूँ, एक के ऊपर एक रखे जा रहा हूँ, और फिर उसमें से एक सेंगेज उठा रहा हूँ, फिर मैं 200 पेज उसमें से पलट रहा हूँ, और फिर मेरे को कहीं दिख रहा है इसके अंदर डॉपलर, है ना, और मैं ये पूरा पढ़ूंगा। अरे आप पागल हो गया, कैसी बातें कर रहे हो आप? You are not suppose to read all the book. आपको फुल बुक रीड करना, उसके सारे क्वेश्चन सॉल्व करना, you are not suppose to do that. Book एक क्वेश्चन बैंक है, उसमें से सेलेक्टेड क्वेश्चन उठा के करने होते हैं। बुक एक कंटेंट बैंक है, उसमें से सर्टेन कंटेंट आपको रीड करना होता है, ठीक है। और कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जो कि, आ, मे बी आप मिस कर दो खुद से, तो वो बुक में आपको दी रखी होंगी। तो अगर आपके पास टाइम है, वो सब टॉपिक वाइज कॉन्सेप्ट वाइज चीज़ों को करने के बाद अगर आपके पास टाइम है तो फिर तभी आप फुल बुक रीड करो, अदरवाइज मत करो। सिर्फ वही रीड करो जो इंपॉर्टेंट लग रहा है, कहीं पे अप्लाई हो रहा है, कहीं क्वेश्चंस में आ रहा है। अदरवाइज टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, टाइम ऑलरेडी इनफ वेस्ट हो चुका है और हो जाएगा। अब क्वेश्चंस को कैसे करना होता है, ध्यान रखना, थ्योरी और क्वेश्चंस के बीच का जो ब्रिजिंग गैप होते हैं वो होते हैं इलस्ट्रेशंस। इलस्ट्रेशंस करना प्रैक्टिस करने का सबसे पहला स्टेप है। इलस्ट्रेशन स्किप करे बिना प्रैक्टिस करना वेस्ट ऑफ टाइम है। आप उससे किसी तरह की कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं सीखे, सीखते, ना आप उससे प्रैक्टिस कर पाते हो, ना उससे आपका कोई दिमाग बिल्ड होता है, आपकी बेवकूफ़ी बिल्ड होती है इलस्ट्रेशंस को जंप करके सीधा प्रैक्टिस क्वेश्चंस पे आने पे। ध्यान रखना, थ्योरी में आपको जो कॉन्सेप्ट्स एक्सप्लेन हैं, कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना सिखाते हैं आपको इलस्ट्रेशंस। उन्हें सीखना होता है कि how to do the question, उनसे सीखना होता है, आपको उन्हें ट्राई नहीं करना होता। ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन अल्टीमेटली आपको सोल्यूशन देखना है।
इवन if आपसे क्वेश्चन सही भी हो जाए, क्योंकि illustration teaches you how to solve the questions. जब आप वहाँ से सीख लेते हो फिर आपको अलग अलग तरह के क्वेश्चंस ट्राई करने चाहिए। किस तरह के क्वेश्चन ट्राई करने चाहिए? Level wise, level one, level two, level three. Level two JEE main level question को मैं बोलता हूँ, level three JEE advance level question को बोलता हूँ। लेवल वन वो क्वेश्चन होते हैं जो कि प्योरली कॉन्सेप्चुअल होते हैं, कॉन्सेप्ट आपको याद है तो आप टिक कर दोगे, या फिर ऐसा होता है कि वो numerical based, formula based question है, है तो न्यूमेरिकल लेकिन फार्मूला बेस्ड है कि एक या दो फार्मूला अप्लाई कर दो आंसर आ जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन से हम क्या करते हैं कि फार्मूला के अंदर जो कैलकुलेशन स्पीड होती है वो बिल्ड करते हैं और फार्मूले को अप्लाई करना सीखते हैं किस किस यूज़ केस में अप्लाई होता है, ताकि जब बड़े और टफ क्वेश्चन आएँगे तो फिर हम उसको उसमें जो सिंपल पार्ट्स होते हैं, यानी ना एक बड़ा क्वेश्चन हमेशा सिंपल पार्ट से बना होता है, तो सिंपल पार्ट्स करना सीखते हैं तो बड़ा क्वेश्चन करना भी सीख जाते हैं, क्योंकि एक बड़े क्वेश्चन को अगर हम इंटरप्रेट कर लें सिंपल पार्ट्स की तरह तो उसके अंदर सिंपल पार्ट्स में एक्चुअली यही करना होता है कि आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करना होता है ना। अब जो कॉन्सेप्चुअल पार्ट है वो क्या करेगा, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन क्यों करने चाहिए बहुत सारे, जो कि आप करते नहीं हो, पता नहीं क्या सोचकर। आप न्यूमेरिकल बहुत सारे कर लेते हो, जबकि न्यूमेरिकल तो ऑब्वियस होता है, एक फार्मूला को एक दो बार आपने अप्लाई करके देख लिया ऑब्वियस हो गया। लेकिन कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बहुत सारे करने होते हैं, क्योंकि आपने थ्योरी पढ़ी है अभी अभी, वो कंप्लीट नहीं मानी जाएगी जब तक आपने बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस करके, गलत करके, उसमें गलतियों को समझ के कि गलती मैंने क्यों करी, उसको बार बार करेक्ट करके अगर आपने इटरेट नहीं किया तो फिर इसका मतलब आपने कॉन्सेप्ट को अपने रिफाइन नहीं किया, और रिफाइन नहीं किया तो इसका मतलब तैयार नहीं किया। समझ रहे हो बात को? फिर जब आप ये कर लोगे, फिर आप लेवल टू jee main और jee advanced जैसे क्वेश्चन में मूव करोगे, जहाँ पे आप सीखोगे प्रॉब्लम सॉल्विंग। प्रॉब्लम सॉल्विंग क्या होती है कि क्वेश्चन के बारे में सोच पाना। अल्टीमेटली क्वेश्चंस में फॉर्मूले अप्लाई करने होते हैं, न्यूमेरिकल सॉल्व करना होता है और कॉन्सेप्ट अप्लाई करने होते हैं, लेकिन इसे किस सीक्वेंस में करना है, किस तरह से करना है, कैसे क्वेश्चन देखकर मुझे स्ट्राइक करेगा कि मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, और उस नेक्स्ट स्टेप के बाद कैसे मुझे स्ट्राइक करेगा कि नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, that is called problem solving skill. और वो आपको अलग से वर्क करना होता है उसको डेवलप करने में, ये बात ध्यान रखना। अब एक बार आपने कॉन्सेप्ट्स पढ़ लिए, आपने प्रैक्टिस कर ली और इलस्ट्रेशन सीखा क्वेश्चंस कैसे करते हैं, और जो भी क्वेश्चन उसके बाद से आपके गलत हुए आपने उनका सॉल्यूशन देखा, सॉल्यूशन से सीखा और आप आगे बढ़ते गए। ऐसे आपने बार बार किया कई बार और धीरे धीरे आप लेवल अप करते गए और फिर आपने प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स भी डेवलप करी, तभी आप jee main jee advance के क्वेश्चन सॉल्व कर पाए। अब ये करने के बाद आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। लेकिन आप रिवीजन से क्या समझते हो? अभी तक आप ये समझते हो कि कुछ पढ़ लो और भूल जाओ और फिर उसको याद करो। इसे रिवीजन नहीं कहते, इसे कहते हैं भूल, इसको कहते हैं पढ़ना और भूल जाना और फिर से पढ़ना, डबल पढ़ना और इनएफिशिएंसी प्रोड्यूस करना।
इसे मैं रिवीजन नहीं मानता हूँ। पढ़ के भूल जाने को और फिर पढ़ने को रिवीजन नहीं कहते हैं, ना भूलने को रिवीजन बोलते हैं। क्या ऐसा हो जिससे मैं ना भूल पाऊँ, क्योंकि एक बार कोई चीज़ अगर आप भूल जाते हो तो फिर आप भूल जाते हो, बहुत मुश्किल होता है आपके लिए उसको रिकवर कर पाना। क्योंकि भले ही आप हो सकता है नोट्स पढ़ पढ़ के उस थ्योरी को दोबारा से याद कर लो, पॉइंट्स याद कर लो, फॉर्मूला याद कर लो और खुश हो लो, लेकिन आपकी क्वेश्चन सॉल्व करने की जो एबिलिटी है वो लूज़ हो जाती है। याद करो वो चैप्टर्स जो कि आपने आपके वेल प्रैक्टिस में थे छः महीने पहले, लेकिन आपकी प्रैक्टिस छूट गई है, तो इवन if आपने नोट्स रिवाइज करते हो थर्टी मिनट्स, उसके बाद भी क्वेश्चन करने में उतनी स्पीड नहीं आ पाती, आपको एकदम से सॉल्यूशन स्ट्राइक नहीं करते। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो रिवीजन का बकवास तरीका है, भूल कर फिर से पढ़ना, या फिर मैं सारे चैप्टर पहले अलग-अलग से कर लेता हूँ फिर सबको एक साथ रिवाइज कर लूँगा। ऐसी कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती, इस मिथ में कभी मत पढ़ना कि आप सारे चैप्टर एक साथ रिवाइज कर लोगे एक दिन। नहीं, आप जो चैप्टर पढ़ रहे हो आज, आपको ये इंश्योर करना है कि इसकी प्रैक्टिस आपसे छूटे ना। तो आपको क्या करना है, अगर आप एक क्वेश्चन, एक चैप्टर कर रहे थे और उसके नंबर ऑफ क्वेश्चन करते थे डेली फिफ्टी, तो आपको ऐसा करना है कि वीक में आप दस क्वेश्चन कर रहे हो उसके। जब आप बाकी चैप्टर्स नए चैप्टर्स पे आ गए तो पुराने चैप्टर्स के आप वीक में दस क्वेश्चन कर रहे हो, ये आपको इंश्योर करना है ताकि आपकी कंटिन्यूस प्रैक्टिस उनकी बनी रहे उन सारे चैप्टर्स की, और आप कभी ना भूलो। और एक समय में ध्यान रखना वो इतने स्ट्रेंथन हो जाएंगे ना, इतने लंबे समय तक लगातार प्रैक्टिस करने की वजह से वो इतने स्ट्रेंथन हो जाएंगे, इतने स्ट्रेंथन हो जाएंगे कि आपसे भूले नहीं भूलेंगे। समझ रहे हो, भूलना चाहोगे तो भी नहीं भूलेंगे। तो इस लेवल पे चीज़ों को लेकर आना है, इस लेवल पे लेकर आना है अपनी प्रिपरेशन को। और वो कैसे हो जाती है लेवल पे? कोई बहुत मेहनत करने से ही हो पाएगा? नहीं, एक सिंपल स्मार्ट टेक्निक है, उसको आप अप्लाई करोगे तो हो पाएगा। अब जब आप ये सब चीज़ें सही से पढ़ रहे हो तो इम्पॉर्टेंट है कि आप सही रिसोर्स से पढ़ो। आपको किन रिसोर्सेज की ज़रूरत है? सबसे इम्पॉर्टेंट बुक ध्यान रखना आपके लिए कौन सी है, वो सेंगेज नहीं है, वो एनसीईआरटी नहीं है, वो है पी वाई क्यूज़, जहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बत-, आ, बताए जाते हैं, उनका सॉल्यूशन दिया जाता है, चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज और पेपर वाइज भी। चैप्टर वाइज तो अलग करो, पेपर वाइज अलग करो, और चैप्टर वाइज में से टॉपिक वाइज चुनना, क्योंकि वो आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट वाइज एप्लीकेशन दे देंगे। ठीक है, एक तो ये इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरा, कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जहाँ पे एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, और जहाँ पे भी एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है वहाँ पे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर भी इंपॉर्टेंट है। लोग इसको मिस कर देते हैं, जबकि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में जो कॉन्सेप्ट दिए हैं वो बहुत टू द पॉइंट कॉन्सेप्ट दिए हैं और वो बहुत बार एग्जाम में आ जाते हैं। ठीक है, और ये मैथ और फिजिक्स के लिए भी यूजफुल है। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर बनाई ही इसलिए गई है, स्पेशली jee main के लिए तो बहुत यूजफुल है। और कुछ तो क्वेश्चन उसमें ऐसे हैं जो कि अच्छे खासे कॉन्सेप्चुअल हैं, एडवांस लेवल के भी हैं कुछ क्वेश्चन।
तो वो ज़रूर करें, ठीक है। तो वो रिवीजन के लिए बढ़िया है, वो प्रैक्टिस के लिए भी बढ़िया है। कोई चैप्टर आपने बेसिक लेवल पर पढ़ा है, आप उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। अब जेई ओरिएंटेड मटेरियल्स जो हैं उनमें क्या करें, आप ये सब बुक्स यूज़ कर सकते हो, सेंगेज, अरिहंत, इन सब की आ, और क्या कहते हैं पियर्सन, ये सब आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि ये कंप्लीट करो, ठीक है। फिजिक्स में आपको मिलेंगी बहुत सारी अच्छी किताबें, आई रोडोव, एस एस क्रोटोव, है ना। और आप जेई ओरिएंटेड करना चाहो तो फिजिक्स गैलेक्सी की बुक्स हैं, बट इनमें से कोई भी मैं आपको कंप्लीट करना रिकमेंड नहीं करूँगा, है ना। मैं नहीं कहूँगा ईरोडोव कंप्लीट करो, मैं नहीं कहूँगा ये कंप्लीट करो वो कंप्लीट करो, क्योंकि कोई भी बुक कंप्लीट करना गोल नहीं है। मेरा कॉन्सेप्ट जो है, मैं उसको जिस उसके जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, मैं ये देखूंगा नई बुक खोल के। सपोज मैंने फिजिक्स गैलेक्सी की बुक खोली, अब मैं देखूंगा कि कौन सा कॉन्सेप्ट इसमें से मेरे को नहीं आता, या फिर कौन से टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, मान लेते हैं मैंने प्रॉब्लम सॉल्विंग वाली बुक खोली, तो कौन से टाइप्स ऑफ क्वेश्चन करने में मेरे को दिक्कत आती है। क्वेश्चन रीड करूंगा, मैं बोलूँगा कि मेरे लिए आसान है, मैं कर लूँगा, तो फिर मैं उसको नहीं करूँगा। अगर मेरे लिए मेरे को ऐसा लगता है कि चैलेंजिंग है, ओह ये कैसे होगा, मेरे दिमाग में आया, ओ यार मेरे दिमाग में तो नहीं आ रहा कैसे होगा, फिर ट्राई करता हूँ उसको। ऐसे ऐसे करना है आपको। ये तब है लेकिन जब आप रिफाइन करने जाओ, जब अपने चैप्टर को जब आप प्रिपेयर कर रहे हो, तब आपको एक बुक से इलस्ट्रेशन जब आप करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। फिर आप जब सिंगल करेक्ट कर रहे होगे या फिर टॉपिक वाइज, जैसे सेंगेज है तो उसमें टॉपिक वाइज डीपीपी होती है, उसे करो, तो टॉपिक वाइज आप प्रैक्टिस कर रहे होगे वहाँ पे, समझो। उसके बाद फिर दूसरी बुक्स में जाओ, तो किसी बुक से तो शुरू करोगे ना ऑब्वियसली, कोई बुक तो कोई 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 बुक तो फर्स्ट बुक होगी ना आपकी हमेशा ही, तो वो कोई भी हो सकती है, ठीक है, वो इतना बड़ा मैटर नहीं है। अगर आप कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ते हो, फिर आप टाइप वाइज क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो, देन आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। दो चीज़ें नॉन नेगोशिएबल हैं, एनसीईआरटी नॉन नेगोशिएबल है और पीवाईक्यूज़ की कोई एक किताब होनी चाहिए, वो नॉन नेगोशिएबल है। बाकी सब आप ये सब कर सकते हो। और हाँ, बाकी सब जो किताबें हैं जैसे डीसी पांडे, सेंगेज और ये सब, ये सब आप कर सकते हो, लेकिन इसमें ध्यान रखना कि किसी मेंस ओरिएंटेड किताब पे एडवांस समझ के उस पर काम मत करना, या किसी JEE main oriented study material को करके उसको एडवांस ओरिएंटेड मत समझना, ऐसी भूल मत करना। या फिर कोई जो होता है ना कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जनरल किताबें आती हैं, उन्हें मत करना प्लीज़। जो जेई ओरिएंटेड है उसी को करना है, ठीक है। कोई भी जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बुक नहीं करेगा, ये आपको वादा करना है। अनटिल अनलेस आप बाकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बिट साइड वेबसाइट की तैयारी कर रहे हो, वो अलग बात है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे मानता हूँ कि जेई प्रिपरेशन की आप तैयारी कर रहे हो, मैं जेई से जेई प्रिपरेशन की बात कर रहा हूँ। और ध्यान रखना, रिवीजन का आपका जो सोर्स है वो ये होना चाहिए कि आपने अपने क्वेश्चंस मार्क किए हुए हैं एक चैप्टर को पढ़ते वक्त, ठीक है। और उसके अंदर आपने लिखा हुआ है डू ड्यूरिंग रिवीजन। आपको लगता है कि एक कोई कॉन्सेप्ट है जो इस क्वेश्चन, जो ये वाला क्वेश्चन अच्छे से मेरे को रिवाइज करवा रहा है, है ना, तो उस क्वेश्चन को मैं मार्क कर दूंगा do during revision, D D R ऐसे करके मार्क कर दूंगा, ताकि जब मैं रिवीजन करने जाऊं, जब मैं कर रहा हूं उस चैप्टर के दस क्वेश्चंस पर वीक, तो मुझे मालूम हो कि कौन से वो दस क्वेश्चन करने हैं जो कि मेरे सारे कॉन्सेप्ट कवर करवाएंगे, ठीक है। और अगर ऐसा हुआ है कि आपके बहुत सारे चैप्टर आपने पढ़े हैं और वो छूट गए हैं और आपने उसमें मार्क नहीं किया है, देन या तो आपको उसको शुरू से मार्क करना होगा, फिर से पढ़ना होगा आपको, फिर से मार्क करना होगा। अदरवाइज़ आप कोई ऐसी बुक कर सकते हो जो कि क्रैश कोर्स टाइप की या फिर रिवीजन पैकेज है, जैसे कि रेजोनेंस का रैंक बूस्टर आता है, राइट, इस तरह से आप कर सकते हो, मटेरियल्स का इस्तेमाल कर सकते हो। फिर वो थर्टी फोर्टी डेज़ में jee main वाली बुक आती है, वो आप कर सकते हो, तो ताकि आपको हर कॉन्सेप्ट को कवर करते हुए एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन मिल जाए, ताकि ऐसा ना हो कि एक तरह के क्वेश्चन आप ज़्यादा कर लो, बाकी तरह के छूट जाएं। सेलेक्टिव क्वेश्चन आपके पास हों, ये इंपॉर्टेंट है रिवीजन के लिए। अब तीनों सब्जेक्ट्स को बैलेंस कैसे करना है, one ratio one ratio one करके नहीं करना है ना। ऐसे करना है कि मेरा स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट मैथ है तो मैं मैथ ज़्यादा करूँगा, ना आपको ऐसे करना है कि मेरा वीक सब्जेक्ट मैथ है तो मैं मैथ ज़्यादा करूँगा। ऐसे में फिर जो स्ट्रॉन्ग है फिर वो वीक बन जाएगा थोड़े समय बाद, ऐसे ही होता है। तो आपको क्या करना होता है कि आपको जो टोटल टाइम देना है उसके हिसाब से मत डिवाइड करो। आप ये देखो कि आपके syllabus completion की क्या प्रोग्रेस है। आप ऐसे मेजर करो कि मैं कितने मार्क्स के आ, मतलब कितने मार्क्स मैं मैथ में अचीव कर रहा हूँ। ऐसे कि अगर मान लेते मैंने एक चैप्टर किया जिसका चार मार्क्स हमेशा आते हैं एग्ज़ाम में, तो इसका मतलब मैंने उस चैप्टर को कंप्लीट करके मैं ऐसा मानता हूँ कि चार मार्क्स कमा लिए मैथ में। अब मैंने एक चैप्टर किया जो कि किया केमिस्ट्री का, उससे उसके बारह नंबर के क्वेश्चन आते हैं, तो मैंने बारह मार्क्स कमा लिए। अब इसमें मैं सेम टाइम दूंगा क्या? नहीं ना। तो आप इस बात को समझो, अगर आपको चलना ही है बैलेंस करके तो आप ऐसे देखो कि कितने मार्क्स मैं अचीव कर रहा हूँ, ठीक है, ऐसे करके देखो, है ना। दूसरा आप कैसे देखो, दूसरा आप ऐसे देख सकते हो कि किसी किसी चैप्टर में ध्यान रखना ज़्यादा टाइम लगता है, तो वो आपको पता होगा कि ये चैप्टर ज़्यादा लेंदी है, तो उसमें ज़्यादा टाइम देना अलाउड है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर आपको डेली बेसिस पे कैसे मैनेज करना है, क्या रोज़ तीन सब्जेक्ट पढ़ने हैं? अगर पढ़ सकते हो तो पढ़ो, अगर नहीं पढ़ सकते तो ऐसे कर लो कि तीन दिन में आज फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ूंगा, कल केमिस्ट्री मैथ पढ़ूंगा, अगले दिन मैथ फिजिक्स पढ़ूंगा, ऐसे कर सकते हो।
अब ये जो बैलेंसिंग थी तीनों सब्जेक्ट्स के बीच में, यही हो सकती है कॉन्सेप्ट्स, प्रैक्टिस और रिवीजन के अंदर भी, कि मैंने दिन में दो घंटे दिया रिवीजन को, मैंने मोस्ट ऑफ द टाइम दिया या एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट टाइम दिया प्रैक्टिस को, बाकी टाइम दिया थ्योरी को। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं दस घंटे पढ़ रहा हूँ तो चार घंटे से ज़्यादा थ्योरी नहीं, ठीक है, फिर चार घंटे प्रैक्टिस और दो घंटे रिवीजन। या फिर ऐसा हो सकता है कि दो तीन घंटे थ्योरी, दो घंटे रिवीजन वाले क्वेश्चंस और बाकी टाइम प्रैक्टिस। और जब रिवीजन अप्रोच कर रहे हो तो ध्यान रखना, उस चैप्टर के क्वेश्चंस जब आप करोगे जिसको आप रिवाइज करना चाहते हो, उससे पहले आप क्या करोगे, उसको एक बार उसकी उसकी जो कंटेंट्स हैं वो रिवाइज कर लोगे, उसके बाद आप उसकी प्रैक्टिस करोगे, ताकि ऐसा ना हो कि आप बहुत ज़्यादा स्टक फील कर रहे हो उसमें, ऐसा नहीं हो। और एक चीज़ ध्यान रखना, बहुत बड़ी मिथ है जो लोग सोचते हैं एक क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम अगर दे देंगे और बहुत सोचेंगे उसके बारे में, बहुत सोचेंगे, पागलों की तरह सोचेंगे, तो फिर उससे कुछ हो जाएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल इंप्रूव हो जाएगी। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल आपकी इनोवेटिव सॉल्यूशंस को होते हुए देखने से होती है, करने ट्राई करने से नहीं होती। ऐसा नहीं है कि कोई इंसान जो है वो ऐसी किक मारता रहेगा और वो मार्शल आर्टिस्ट बन जाएगा, नहीं, एक कोच उसे सिखाता है कि किस तरह से किक मारनी होती है, अलग-अलग तरह की अपनी मसल्स ट्रेन करने की उसकी प्रैक्टिसेस होती हैं, वो करने के बाद फिर वो अपनी फ्लेक्सिबिलिटी पे वर्क करने के बाद, पावर पे वर्क करने के बाद, अपनी कार्डियल कार्डियो एक्टिविटी पे वर्क करने के बाद, मस्कुलर एक्टिविटी पे वर्क करने के बाद वो किक करना सीखता है, तब वो सही तरह से किक करना सीख पाता है, तब वो प्रैक्टिस के लिए भी एलिजिबल होता है। अभी अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहा तो ये इस बात को इंडिकेट कर रहा है कि आपके कॉन्सेप्ट वीक हैं, तो जाके वो स्ट्रेंथन करो और इलस्ट्रेशंस करो। अगर आपके क्वेश्चन नहीं बन रहे तो। अगर आपका लेवल टू का क्वेश्चन नहीं बन रहा है, इसका मतलब आपने लेवल वन के इनफ क्वेश्चन नहीं किए, लेवल थ्री का क्वेश्चन नहीं बन रहा है, इसका मतलब आपने लेवल टू के इनफ क्वेश्चन नहीं किए। तो सारी चीज़ें जो आपसे हो पाती हैं या नहीं हो पाती हैं वो आपको कुछ इंडिकेट करती हैं, और जब आपको इंडिकेट हो रहा है तो आपको उस पर वर्क करना चाहिए, ना कि ये कि आप गधों की तरह बीस मिनट पच्चीस मिनट एक सवाल पर लगे हुए हो, सोच रहे हो कि इससे कुछ हो जाएगा। बहुत सारे टीचर्स ये रिकमेंड करते हैं जो कि सरासर गलत है। ये तब के लिए सही हो सकता है जब आपके पास बिल्कुल फोकस टाइम है और मैटर नहीं करता आपकी प्रोग्रेस क्या है, बिल्कुल मैटर नहीं करता, और क्योंकि आप पे कुछ नहीं है करने को तो आप ये कर रहे हो, इलेवेंथ में आप हो। लेकिन यहाँ पे जो इंसान जो प्रोग्रेस करना चाह रहा है, ठीक है, अपना सिलेबस कंप्लीट करना चाह रहा है, उसके लिए ये जहर से कम नहीं है, है ना। और सिर्फ सिलेबस कंप्लीट करने का मतलब ये नहीं है कि किसी तरह से निपटा लो, सिलेबस कंप्लीट करने का मतलब ये है कि एक्चुअली एडवांस लेवल पे सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, वो भी रुक जाएगा अगर आप इस तरह की हरकतें करोगे कि एक सवाल पे पच्चीस पच्चीस मिनट अटके हो, फिर आपकी हैबिट बन जाएगी कि आप सवाल को सॉल्व तो कर लेते हो लेकिन टाइम बहुत ले जाते हो, तो फिर आपकी स्लो थिंकिंग हैबिट बन जाएगी। स्लो थिंकिंग हैबिट आपको लीड करेगी इतनी सारी प्रॉब्लम्स में कि पूछो मत। और ये मत सोचना कि इससे आप कोई रिसर्च ओरिएंटेड दिमाग डेवलप कर रहे हो, आप बिल्कुल नहीं कर रहे हो। रिसर्च वाले आप देखोगे वो बहुत अच्छे होते हैं फंडामेंटल्स में, फंडामेंटल्स में अच्छे हैं इसलिए रिसर्च करने बैठे हैं, स्लो हैं इसलिए रिसर्च करने नहीं बैठे हैं, समझ रहे हो बात को।
तो स्लो होना है ना, और एक बहुत केयरफुल थिंकर होना जो एक एक बेसिक चीज़ पे सोच रहा है, वो बहुत अलग चीज़ें हैं, ठीक है। अभी आपका काम जब प्रॉब्लम सॉल्विंग है तो आपको वो मैक्सिमाइज करनी चाहिए, ठीक है। फ्यूचर में अगर आप रिसर्च पे जाते हो देन आप एक एक बेसिक पे थिंक कर रहे होगे कि वन प्लस वन भी ऐसा कैसे अज्यूम कर लिया कि वन प्लस वन टू है, समझ रहे हो बात को? तो ऐसी चीज़ों पे नहीं जा रहे आप अभी, आप क्या कर रहे हो, स्टेप वन से स्टेप टू ही सोचते रहे हो पच्चीस मिनट तक, समझ रहे हो? तो ये आपको अवॉइड करना है। जब आपको ये दिख रहा है साफ साफ कि आपसे नहीं हो रहा, क्यों नहीं मान लेते इस बात को, क्यों ईगो लेके अटके हुए उस पर, और इसी चक्कर में ईगो लेके कई बार पेपर में भी अटक जाते हो, ठीक है, और फिर कुछ नहीं होता, बहुत समय निकल जाता है और फिर रिग्रेट करते हो। यही तो गलत चीज़ें हैं जो कि आपका इतना ज़्यादा टाइम खा रही हैं, इस वजह से आप इतना स्लो काम कर पा रहे हो, ठीक है। तो अगर आप इसको करना बंद कर दो, इस हरकत को, आपका बहुत टाइम बचेगा। फिर आप लेक्चर्स में कहाँ टाइम वेस्ट करते हो? आप लेक्चर में बहुत टाइम वेस्ट करते हो, बहुत बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हो। आप इतनी सारी चीज़ें पढ़ने की कोशिश करते हो ना लेक्चर के थ्रू, जो कि आप बुक से हाल कंफर्टेबली रीड कर सकते थे। देखो बुक को आप एनसाइक्लोपीडिया की तरह यूज़ कर सकते हो, लेक्चर को नहीं कर सकते। लेक्चर आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा और बुक में आप अपनी रीडिंग स्पीड बढ़ा सकते हो। लेक्चर में आप स्पीड कितनी बढ़ा पाओगे एट मैक्स, डेढ़ एक्स, दो एक्स, उसके बाद फिर आपको समझना बंद हो जाएगा। लेकिन अगर आप अपने रीडिंग की स्पीड पे वर्क करते हो किसी तरह से, एक आप अच्छे रीडर हो गए, आप चीज़ें नोटिस भी कर पा रहे हो, क्वालिटी से रीड कर पा रहे हो और आप फास्ट रीड कर पा रहे हो। और ये रीडिंग स्किल आपको एग्जाम में हेल्प करती है, क्योंकि एग्जाम में बहुत सारा होता है रीड करने को, बहुत सारा होता है, स्पेशली jee advanced में। जब इतना सब कुछ रीड करने को है और हमारी रीडिंग स्किल पे हमने वर्क नहीं किया तो फिर क्या नुकसान होगा इसका? और लेक्चर के हम अडिक्ट हो गए हैं तो फिर क्या होगा? एग्जाम में हम क्वेश्चन भी नहीं रीड कर पाएंगे। आप, आप नोटिस करोगे जब बड़ा क्वेश्चन आता है आप रीड करते हो, फिर आपको कुछ समझ नहीं आता, भूल जाते हो, फिर से आप रीड करते हो, फिर आपको नहीं याद रहता कि क्या पढ़ा था, फिर आप रीड करते हो। दो तीन रीडिंग में तो आपको सवाल समझ में आता है, क्योंकि आपकी रीडिंग की प्रैक्टिस खत्म हो चुकी है बिल्कुल ही, क्योंकि आप लेक्चर हेल में फंस गए हो। समझ रहे हो बात को? और लेक्चर आपका टाइम बहुत ले जाएंगे, क्योंकि लेक्चर में टीचर अपनी पेस से चलेगा, ठीक है। बहुत कम ही ऐसे लेक्चर होते हैं जो कि अच्छी खासी पेस के साथ होते हैं, ठीक है। जैसे आप देखो इस वेबिनार को आप अटेंड कर रहे हो, इस वेबिनार की एक पेस है, समझ रहे हो बात को? इस वेबिनार की एक पेस है कि कैसे टाइम पर चीज़ें कंप्लीट होती जा रही हैं, ठीक है। वो अगर एब्सेंट होगी तो फिर आपका बहुत टाइम वेस्ट होगा। तो ऐसे बहुत कम ही आपको ऐसे लेक्चर्स मिलेंगे जो कि सही पेस के साथ हैं, एक्चुअली वो टू द पॉइंट टाइम पे चीज़ों को कंप्लीट करते जा रहे हैं, ना कि ये कि इन्फॉर्मेशन पे इन्फॉर्मेशन। और वैसे भी एक अगर आप एक लेक्चर देखते जाते हो, वन शॉट देखते हो आप तीन घंटे चार घंटे, तो आप जो इन्फॉर्मेशन गैदर कर रहे हो उसका कोई पॉइंट थोड़ी है। आप अपने आप को इल्यूजन में डाल रहे हो कि आप कुछ पढ़ रहे हो, लेकिन आप उसको सवाल कर पा रहे हो कि नहीं, बात ये थी ना।
तो पंद्रह मिनट की थ्योरी, बीस मिनट की थ्योरी मोर देन इनफ है कि आप सवाल करने लग जाओ, ठीक है। सिर्फ कुछ ही ऐसे चैप्टर होते हैं दस बीस परसेंट जिनमें बहुत थ्योरी पढ़नी पड़ती है तभी जाके एक भी सवाल हो पाता है, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर जो चीज़ें हैं एट्टी परसेंट वो ऐसी हैं कि आप पंद्रह बीस तीस मिनट पढ़ो एट मैक्स, उसके बाद आप सवाल करते रह जाओगे, पचास सवाल आप करते रह जाओगे, इतना आप पढ़ लोगे तीस मिनट में। तो, तो आप कैसे देख सकते हो तीन घंटे का एक वन शॉट? आप डेफिनेटली आप पढ़ाई में आप, आ, एक इल्यूजन क्रिएट कर रहे हो अपने। jee की तैयारी तो नहीं है ये, पता नहीं क्या है ये, समझ रहे हो। तो ये दो बहुत बड़े बड़े टाइम वेस्ट हैं। एक क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम देना, दूसरा लॉन्ग लेक्चर्स का सहारा लेना। अब तीसरा टाइम वेस्ट बताऊं, या मैं आपको टाइम मैनेजमेंट और प्रोडक्टिविटी के बारे में प्रैक्टिकल बातें बता रहा हूँ। तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट है आपका टाइम टेबल बनाना। आप ऐसे टाइम टेबल बनाते हो जो कि आप फुलफिल ही नहीं करते हो। टाइम टेबल बनाने में आपका आधा एक घंटा गया और उसको फुलफिल करने की ज़बरदस्ती की कोशिश में आपकी स्ट्रेस जाती है इतनी सारी, और फिर उसके बाद अल्टीमेटली वो टाइम टेबल और ऐसा होता है, इतना बेकार होता है, इतना अनएग्जीक्यूटेबल होता है कि वो तीन चार घंटे बाद ही आप नोटिस करोगे कि वो फॉलो होना ही बंद हो जाता है, क्योंकि पता नहीं वो किन चीज़ों को अज्यूम करके बनाया होता है। पता नहीं क्या हम उस वक्त बड़े अच्छे मूड में होते हैं कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन होता होता कुछ है नहीं, क्योंकि वो प्रैक्टिकल नहीं है। और टाइम टेबल होगा भी कैसे प्रैक्टिकल, लाइफ में अनसर्टेन सिचुएशन इतनी आ जाती हैं। मे बी आपने सोचा हो एक नया चैप्टर जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ मैं इतनी देर में पढ़ लूँगा, लेकिन आपको उसको समझने में टाइम लग गया। अब क्या करोगे, उसको पढ़ना छोड़ दोगे? अगर पढ़ना छोड़ दोगे तो चैप्टर के साथ ज़्यादती हो जाएगी, चैप्टर के साथ बहुत गलत कर दोगे आप कि आपने बीच में ही उसको अटैम्प्ट देना छोड़ दिया, टाइम अप हो गया, आप उठ गए, ठीक है, कंप्लीट भी नहीं किया उसको, है ना। और अगर मान लेते हैं आप उठे नहीं, उसे करते रहे, फिर आपका पूरा शेड्यूल बिगड़ेगा। तो ऐसे शेड्यूल वुड्यूल बनाना, टाइम टेबल बनाना, इसमें क्यों समय ज़ाया करते हो? आपको क्या करना होता है, आपको एक रफ टारगेट बनाना है कि भाई मेरे को ये ये अचीव करना है और उसको करना शुरू कर देना है। रफ टारगेट बनाने में पाँच मिनट दस मिनट लगेंगे, उसे करना शुरू कर दो, टाइम वाइम मत लिखो उसमें, क्योंकि एनीवेज ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है, क्योंकि चीज़ें ऐसी नहीं है जो आप जानते हो कि उनमें इतना टाइम लगेगा, ठीक है। वो अलग बात है, अगर आप जानते होते है ना कि इतना टाइम लगेगा तो अलग बात है, आप टाइम देते हो उसमें, है ना, लेकिन आप जानते ही नहीं हो कितना टाइम लगेगा, तो फिर उसमें टाइम फिक्स करना पॉइंटलेस है। मत करो टाइम टेबल बनाने में टाइम वेस्ट। टाइम टेबल जिससे आप सोच रहे हो कि आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, टाइम टेबल बनाते से ही वो एफिशिएंसी कम हो जा रही है, उसको फॉलो करने की कोशिश में एफिशिएंसी कम हो रही है, और अल्टीमेटली जब वो फॉलो नहीं हो रहा है तो या तो आप डिप्रेशन में पागल हो रहे हो, या फिर आप ये सोच रहे हो कि एक और टाइम टेबल बना लें, या फिर आप सोच रहे हो कि आप क्या करें, अब तो लॉस्ट हो गए। ये सब टाइम वेस्ट है। क्या करो, पाँच दस मिनट में फटाफट चीज़ें लिस्ट करो, एग्जीक्यूट करना शुरू करो, है ना। और जब अपने दिन में thirty percent, forty, fifty percent चीज़ें, अ, टाइम एग्जीक्यूट करने में जब लगा दो, उसके बाद इस बात की फुर्सत रखो कि हाँ चलो ठीक है, नेक्स्ट टू टू थ्री चीज़ें मुझे क्या करनी है। हमेशा अपने दिमाग में ये रखो कि नेक्स्ट दो तीन चीज़ें क्या करनी है मेरे को, अभी ये करना है, इसके बाद ये करना है, उसके बाद ये करना है, चौथी चीज़ सोचो ही मत क्या करना है उसके बाद, ठीक है। चौथी चीज़, सोचो ही मत। रात को जब सो रहे हो काम सारा कंप्लीट करने से पहले, तो फिर नापो कि यार मैंने ना आज मैथ बहुत पढ़ ली, कल फिजिक्स पढ़ूँगा। ऐसे करो, ना कि ये कि दिन की शुरुआत में बैठे हुए how to balance math physics and chemistry. अरे एक चीज़ में तो डूबो पहले, एक चीज़ में तो डूबो, कुछ तो करो, कर लो, उसके बाद देख लेना अगर कहीं कुछ ज़्यादा तो नहीं कर लिया तो बाकी चीज़ों पे भी वर्क करें जो छूट रही हैं, तो कल परसों उस पर वर्क कर लेंगे, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें। लेकिन आप सारी बैलेंसिंग, सारी शेड्यूलिंग सब एक ही टाइम टेबल में करोगे, वो भी सब प्रेडिक्ट करके, तो फिर कुछ नहीं होगा। प्रेडिक्ट मत करो अपने एक्शंस को, एक्शन एग्जीक्यूट करो, उसके बाद मेजरमेंट करो। मैं तुम्हें बताता हूँ, jee के Syllabus में एडवांस के स्पेशली ऐसी एक भी चीज़ नहीं है जो कि आ गई हो एग्ज़ाम में और Syllabus में ना हो, ऐसी एक भी चीज़ नहीं है। ये सब कोचिंग टीचर्स मैनिपुलेट करते हैं बहुत गंदा स्टूडेंट्स को, और यूट्यूब पे कुछ क्या कहना चाहिए, jee इन्फ्लुएंसर्स बहुत गंदा मैनिपुलेट करते हैं स्टूडेंट्स को, बहुत बहुत ज़्यादा। मतलब जैसे ही कोई ये बोलता है ना, मैं समझ लेता हूँ कि भाई ये एक्सपीरियंस टीचर है ही नहीं, कहीं से भी नहीं है, किसी एंगल से नहीं है, क्योंकि जिसको, जिसने Syllabus ही सही से इंटरप्रेट नहीं किया, वो कैसा टीचर, वो क्या पढ़ाएगा? सोच के देखो ज़रा कैसे वो पढ़ा सकता है, Syllabus के साथ ही वो अपडेटेड नहीं है। ठीक है, तुम जो मेरे को एग्जाम्पल्स दे रहे हो ना, वो बिल्कुल ही, मैं क्या बताऊँ, ट्रिग्नोमेट्री में सीरीज इंक्लूड होगी, ये कोई तुम्हें बताएगा क्या? क्या ट्रिग्नोमेट्री में या किसी भी और चीज़ में सीरीज इंक्लूड नहीं हो सकती? तो समेशन में ये लिखेंगे कि इसमें ट्रिग्नोमेट्री इन्वॉल्व करेंगे, और ट्रिग्नोमेट्री में ये लिखेंगे कि इसमें समेशन इन्वॉल्व करेंगे। ऐसे तो हर चीज़ में लिखेंगे कि एडिशन मल्टीप्लिकेशन हर चीज़ में इन्वॉल्व करो, ऐसे थोड़ी होता है। ये मैथ थोड़ी होती है कि ये भी लिखा होगा कि इसमें ये होगा कि कोनिक सेक्शन के किसी क्वेश्चन में मान लेते हैं समेशन आ जाता है, तो ये तो आ ही, आ ही जाएगा ना। तो ये क्या किसी ऐसे टॉपिक को बिलोंग करता है जो कि एडवांस में लिखा नहीं है कि, अ, पैराबोला में कहीं पे समेशन इन्वॉल्व होगा? अरे ये कौन सी बात हुई? मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स हैं, वो आपस में मिक्स हो सकते हैं ना, उनके मिक्सचर से कोई थोड़ी लिखेगा बैठ के। और उन कॉन्सेप्ट्स को अगर आपने अलग-अलग भी पढ़ रखा है तो भी आप उन क्वेश्चन को कर सकते हो with in time, smoothly, effortlessly. ठीक है, और ऐसे ही it is suppose to be done. ऐसे नहीं कि आपको 25 क्वेश्चन प्रैक्टिस कराए जाएँ, आ, सीरीज के साथ ट्रिग्नोमेट्री की, तो ही आप कर पाओगे, अदरवाइज कर नहीं पाओगे। फिर इसका मतलब आपके बेसिक्स डेवलप ही नहीं किए गए हैं, क्योंकि अगर बेसिक्स सही से डेवलप किए होते, टीचर ने ढंग से पढ़ाया होता, तो ऑटोमेटिकली बच्चा एक दो इलस्ट्रेशंस के बाद एट मैक्स ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई कर लेता है सीरीज में, सीरीज अप्लाई कर लेता है ट्रिग्नोमेट्री में, इसमें कोई दिक्कत आती नहीं है।
और तुम बोल रहे हो कि फिजिक्स में वेक्टर नहीं लिखा, फिजिक्स मैथ में आता है वेक्टर या फिजिक्स में आता है? वेक्टर तो मैथ में आता है, वेक्टर एक मैथमेटिकल बेसिक है, वो फिजिक्स में क्यों आएगा? कि Syllabus में थोड़ी लिखेगा उसको फिजिक्स में। मैथ की चीज़ें जैसे प्लस यूज़ हो रहा है, माइनस यूज़ हो रहा है, मल्टीप्लाई यूज़ हो रहा है, मॉड यूज़ हो रहा है, ऐसी तरह तरह की चीज़ें यूज़ हो रही हैं। ऐसी वेक्टर अलजेब्रा के भी जो बेसिक्स हैं वो भी यूज़ हो रहे हैं। अब ऐसे कोई थोड़ी बताएगा तुम्हें कि फिजिक्स में कैलकुलस भी आ सकती है या फिजिक्स में कोई मैट्राइसेस बना सकता है, ये कोई थोड़ी दिखाएगा तुम्हें कि फिजिक्स में भी मैं भी पी एन सी अप्लाई कर दें। वो तो मैथ है भाई, मैथ अप्लाई हो सकती है, मैथ तो अप्लाई हो ही सकती है ना, फिजिक्स हो चाहे केमिस्ट्री हो। कल लो केमिस्ट्री में अगर कहीं तुम्हें डी बाई डी टी दिख गया तो तुम ये थोड़ी बोलोगे कि केमिस्ट्री के इस चैप्टर में मेरे को डी बाई डी टी नहीं लिखा Syllabus में, तो इसमें कैसे डी बाई डी टी डाल दिया। अरे मल्टीपल चीज़ें हैं यार, मैथ है वो बेसिक जो, जो फिजिक्स में केमिस्ट्री में कहीं पे भी अप्लाई हो सकती है, समझ रहे हो बात को। और jee advanced के Syllabus में जिस हद तक के क्वेश्चन आते हैं ना सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल के, वो सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि बेसिक्स से सॉल्व किए जा सकते हैं, जितना एडवांस में लिखा हुआ है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, जनरल सॉल्यूशन और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, बस elementary properties, multiple sub multiple angle, इन सबसे एडिशन सब्ट्रैक्शन, पीरियोडिसिटी ग्राफ, इन सबसे वो सॉल्व किए जा सकने वाले क्वेश्चंस हैं। कोई भी अगर तुम्हें ये बता रहा है ना कि नहीं ये लिखा होगा तभी इसका क्वेश्चन पूछेगा, तो वो बेवकूफ़ बना रहा है पहली बात तो, और उसे खुद समझ में नहीं आ रहा।